विक्रमादिते जी का स्टेंड समझ नहीं आता कभी वो केंदर सरकार का धन्यवाद करते हैं और कभी केंदर सरकार के उपर प्रसंचिन खड़ा कर देते हैं एक दम यू टर्न लेना ये उनका स्वभाव बन गया है यू सी सी के उपर भी उनका लू अया और दूसरे दिन पार्टि के हाहिकमान का दवाव आता है उसके बादो अपने बयान को बदल देते हैं भारत सरकार ने केंदर की सरकार ने मोदी जी की सरकार ने हमारे प्रदेश के नेतरितों ने दिल्ली में बात कि और उनके अगरापर तुरंत किंदर से हमको लगवग 2700 करोड रुपे की परधान मंतरी ग्राम सडकी योजना के तृत्य चरण में हमको वो मंजूरी 253 सडकों की आई जो सडके तूटी हुई है जिनकी हालत खराब है उनको ठीक करने में ये रासी बहुत मदद हमको करेगी उन घरों के लिए किंदर की मोदी जी की सरकार ने 6000 घर हिमाचल परदेश के लिए मंजूर कर दिये और इसके लावा भी अलग लग किस्तों में हमाचल परदेश के लिए केंदर की मोदी जी की सरकार ने दिल खोल कर मदद की लेकिन हमाचल की सरकार जो आज जिसका कोई तालमेल नहीं है मुखे मंतरी जी का मंतरियों के साथ तालमेल नहीं है और विधायक जो है वो मंत्रियों के साथ तालमेल नहीं है और वो अपनी गलतियों को छुपाने के लिए केंदर सरकार के उपर सारा दोस दे रहे हैं बिक्रमादित्य जी आकर गूम रहे हैं सडकों को खोलने के लिए प्रयास करना चाहिए और जल्दी से जल्दी सडके खुलनी चाहिए लेकिन उन सडकों को खोलने की बजाए केंदर की मोदी जी की सरकार के बारे में कह रहे हैं के अंदर से जो मदद आनी चाहिए थी वो मदद नहीं आ रही है मुझे लगता है कि ऐसी घड़ी में हमको सब को मिलकर काम करना होगा और प्रदेश की जंता कि ने हमको चुनकर इसलिए बेजा है कि हम जंता की सेवा करे और संकट की घड़ी में आपदा की घड़ी में रानिती नहीं होनी चाहिए वो इस सब्द को भी बार बार बोलते हैं लेकिन साथ में रानितिक बियान बाजी करने से भी बाज नहीं आ रहे है